जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। हमारा आज का वीडियो सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि Railway ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं और Railway एनटीपीसी सीबीटी टू की तैयारी कर रहे हैं और भी किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो सभी के लिए आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि देखिए इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं आपसे पूरा का पूरा कंप्लीट ईयर का करंट अफेयर January 2021 से लेकर January 2022 तक। और ये जो करंट अफेयर है ये आपका प्लेटफॉर्म का है, नवीन कुमार जी की हमारे ये बुक है, नवीन कुमार जी हमारे गुरुजी हैं जिनकी ये बहुत प्यारी बुक है। और यहाँ देखिए 10 January 2022 तक इसमें पूरा अपडेट आपको दिया गया है। आपको एक चीज़ और बता देते हैं, देखिए इसके अंदर आपको सारी चीज़ें दी गई हैं, बहुत ही अच्छे से इसमें पूरा कंटेंट आपको उपलब्ध कराया गया है। और अगर आप इसका PDF लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप इसका PDF भी ले सकते हैं। आज हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं आपसे 30 सेट, जिसमें कि आपको लगभग 600 क्वेश्चन यहाँ पर मिलने वाले हैं। ठीक है, तो ये 30 सेट हम आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले हम यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर जी की एक कविता पढ़ लेते हैं। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, शूरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं। तो देखिए कांटों में भी क्या बना लेते हैं, राह बना लेते हैं अपनी। इसी तरह से आपके सामने भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही होंगी, बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं, तो उन सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए आपको अपनी राह खुद बनानी है और स्ट्रगल करते हुए अपनी मंजिल को पा लेना है। चलिए पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए सेट नंबर वन है ये हमारा और ये पहला क्वेश्चन है हमारा कि शिक्षा से संबंधित तमन्ना टूल का विकास किसने किया है, तो ये किया है आपके एनसीईआरटी और सीबीएसई ने, दोनों ने मिलकर ये किया है, ध्यान रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर, थोड़ा सा इसे जूम कर लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी अच्छे से आ जाएगी। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन है कि बिहार सरकार द्वारा राज्य के कितने जिलों हेतु सात कोविड जागरूकता रथों को रवाना किया गया, तो यहाँ पर अठारह रथों को। अब यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है कि चालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में किस राज्य ने गोल्ड मेडल जीता है, तो ये जीता है आपके बिहार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि वर्ष 2022 में चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा, तो ये करेगा चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया गया है ये थोड़ा सा डाउटफुल क्वेश्चन है, तो इसे आप रहने दीजिए। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर कि वेब सीरीज मिर्जापुर के चर्चित अभिनेता ब्रह्म मिश्रा का निधन हो गया, वे अपने किस किरदार हेतु चर्चित थे, तो वो अपने ललित वाले किरदार के लिए चर्चित थे। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का जो पहला मामला था वो भारत में कहाँ पर पाया गया, तो ये पाया गया कर्नाटक में। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में और कर्नाटक के राज्यपाल कौन है वर्तमान में, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि कर्नाटक की राजधानी क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि वर्ल्ड एथलेटिक्स ने किसे women of the year 2021 award से सम्मानित किया, तो ये किया है यहाँ पर अंजू बॉबी जॉर्ज को। दुनिया का सबसे नवीनतम गणराज्य कौन सा देश बना है, तो ये बारबाडोस बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, चक्रवात जवाद ने भारत के किस राज्यों को प्रभावित किया या किन राज्यों को प्रभावित किया, तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल दोनों को ही जो है इसने प्रभावित किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि भारत और बांग्लादेश द्वारा संयुक्त रूप से मैत्री दिवस मनाने का निर्णय लिया गया है, तो कब लिया गया है? तो ये लिया गया है 6 दिसंबर को। किस भारतीय मूल की महिला को आईएमएफ का डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है? तो गीता गोपीनाथ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि हॉर्नबिल फेस्टिवल का कौन सा संस्करण 2021 में मनाया गया? तो ये मनाया गया है बाईसवां संस्करण जो है मनाया गया है। और आपको ये ध्यान रखना है कि हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है ये भारत के किस राज्य में मनाया जाता है। कमेंट बॉक्स में आपको इसका आंसर ज़रूर बताना है। वीडियो पूरा देखते रहिए, आपको बीच में हॉर्नबिल फेस्टिवल के बारे में भी पता लग जाएगा कि ये किस राज्य में मनाया जाता है। जी you we I startup के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बनी है स्मृति मंधाना। और स्मृति मंधाना जो है वो किस खेल से यहाँ पर संबंध रखती हैं ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। द अंबुजा स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो नरोत्तम शेख सरिया जो है इसके लेखक हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कि सार्वजनिक परि-, परिवहन के साधन के तौर पर रोपवे सेवा शुरू करने वाला पहला भारतीय शहर कौन बना है? तो ये बना है वाराणसी। किस राज्य की पुलिस ने कॉल your cop नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो नागालैंड की यहाँ पर राज्य सरकार ने। और यहाँ देखिए अगला, पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु पहले अहरबल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया जम्मू कश्मीर के अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पर मरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने 2021 का वर्ड ऑफ द ईयर क्या घोषित किया है? तो ये किया है वैक्सीन। नेक्स्ट है यहाँ पर मलेशियाई ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप 2021 जीतने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं सौरव घोषाल। नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पर नेक्स्ट सेट नंबर टू पर चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए खबरों में रहा स्कीमर और बूम्स किससे संबंधित है? तो ये तेल रिसाव क्लीनर्स से संबंधित है। नीति आयोग की बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार भारत का सबसे गरीब राज्य कौन सा है? तो यहाँ पर बिहार है। खबरों में रहा दुनिया का सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप केसरिया बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये पूर्वी चंपारण में है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि वित्त वर्ष 2021-22 हेतु राजकोषीय घाटा कितने प्रतिशत आंका गया है? तो ये 6.8 परसेंट। युगांडा पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय आयोजन में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो 47। अगला है यहाँ पर प्रसिद्ध लेखक एम मुकुंदन ने किस पुस्तक की रचना हेतु जेसीबी पुरस्कार जीता है? तो दिल्ली ए सोलिलोकी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि नवंबर 2021 में भारतीय वायुसेना ने किस एयरबेस पर फ्रांस से दो मिराज 2000 लड़ाकू विमान प्राप्त किए? तो ग्वालियर। अगला है यहाँ पर विश्व मत्स्य दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 21 नवंबर को। मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो मध्य प्रदेश ने। इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ग्रांड प्रिक्स 2011 के विजेता कौन है? तो ये हैं यहाँ पर मैक्स वेस्टार्पन, ठीक है, मैक्स वेस्टार्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर 11 नंबर का कि बच्चों हेतु दुनिया की पहली ट्राम लाइब्रेरी शुरू करने वाला शहर कौन सा है? तो यह है कोलकाता। और आपको पता होना चाहिए कि कोलकाता में ही ट्राम चलती है। 2014 और 2018 की अवधि में भारत में बाघों की जनसंख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? तो 33% की। नासा के मिशनों के शुरुआत की संभावित अवधि गलत सुमेलित है तो N I S A R NISAR mission 2022 जो है ये गलत सुमेलित है। गरीबी रेखा से नीचे आने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट प्रदाता प्रथम भारतीय राज्य कौन है? तो ये है आपका केरल। नेक्स्ट है यहाँ पर कि देश का पहला गेंडा संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया है पटना में। विश्व हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 23 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि वर्ष 2020 में कोरोना महामारी के कारण कौन सा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट रद्द कर दिया गया था? तो ये है विंबलडन। भारत का सबसे लंबा सिंगल लेन सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है उत्तराखंड में। और जवादी चक्रवात का नामकरण किस देश द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है सऊदी अरब के द्वारा। गोवा राज्य के राज्यपाल कौन है? तो श्रीधरन पिल्लई इसके राज्यपाल हैं। नेक्स्ट सेट नंबर थ्री का देखिए पहला क्वेश्चन कि अंतरिक्ष अनुसंधान हेतु शैक्षणिक केंद्र स्थापित करने के लिए इसरो ने बिहार के किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो ये किया है एनआईटी पटना के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, केंद्रीय बजट 2021-22 में एमएसएमई क्षेत्र के लिए कितने राशि का प्रावधान है? तो 15,700 करोड़ का। The beast उपन्यास हेतु 2021 का 2021 का प्रेमियो प्लेनेटा साहित्यिक पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है कैमरून मोला को। दक्षिण Railway की पहली एकीकृत प्रबंधन प्रणाली प्रमाणित ट्रेन बन गई है, तो कौन सी बन गई है? मैसूर चेन्नई शताब्दी। भारत सरकार ने कब तक देश को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य रखा है? तो दो हज़ार सैंतालीस तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सरदार पटेल तथा भारतीय मुसलमान नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक जो हैं वो हैं रफ़ीक जकारिया। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण कार्यक्रम योजना का संबंध किस राज्य से है? तो यह है उत्तर प्रदेश से। और प्रशासनिक अधिकारियों के मूल्यांकन हेतु स्पैरो पोर्टल किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है जम्मू कश्मीर के द्वारा। नेक्स्ट है यहाँ पर कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 14 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए दसवें नंबर का क्वेश्चन है हमारा कि पंद्रहवां नौसेना अभ्यास दोस्ती 2021 का आयोजन किन देशों के बीच हुआ है? तो ये हुआ है मालदीव, भारत और श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, चाइना रूम पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हैं Sanjeev Sahota ji. Forbes leadership award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है सोनू सूद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नीचे चलते हैं, थर्टीन नंबर, सनंत तांती का निधन हो गया, वे किस राज्य के प्रसिद्ध साहित्यकार थे? तो ये थे आपके असम के। नेक्स्ट है, किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो ये की गई है आपके गुजरात में। और कृषि वस्तुओं हेतु एमएसपी मैक्सिमम सपोर्ट प्राइस की घोषणा करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तो ये है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि महिला हॉकी विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपके स्पेन और नीदरलैंड्स दोनों में।
किस राज्य में चूना पत्थर की गुफा में एक सूक्ष्म घोंघे की प्रजाति जियोरिसा और माउ स्माइंसिस की खोज की गई है? तो ये की गई है आपके मेघालय के अंदर। इसरो द्वारा चंद्रयान थ्री को कब प्रक्षेपित करने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये रखा गया है 2022 के अंदर और आपको पता है कि 2022 शुरू हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि प्रथम भारतीय semi high speed train Vande Bharat express किन स्थानों के बीच चलती है? तो वाराणसी से नई दिल्ली के बीच। भारत का पहला सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति योजना किस राज्य में संचालित है? तो ये है आपके अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट यहाँ पर सेट नंबर हमारा है फोर। तो यहाँ देखिए भारत के आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 का फाउंडेशन थीम क्या है? तो यहाँ पर देखिए सेविंग लाइव्स एंड लाइवलीहुड्स इसका जो है थीम था। स्टार्स इन माई स्काई पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हैं दिव्या दत्ता। किस राज्य के सफ़ेद प्याज को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो ये महाराष्ट्र के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है अम्पारा में। भारत सरकार ने वर्ष 2025-26 तक राजकोषीय घाटा को जीडीपी का कितना प्रतिशत करने का लक्ष्य रखा गया है? तो यहाँ पर 4.5 परसेंट। देश का पहला नैनो यूरिया लिक्विड किस संस्था द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है इफ्को द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 से कोंकणी भाषा के किस साहित्यकार को सम्मानित किया जाएगा? तो दामोदर मौजो को। जन सुनवाई योजना का संबंध किस राज्य से है? तो यह है मध्य प्रदेश से। एक बात ध्यान रखिएगा, देखिए मध्य प्रदेश से आपका मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना भी ये संबंधित है किससे? मध्य प्रदेश से। और दूसरी योजना आ गई अपन अपनी यहाँ पर जन सुनवाई योजना, तो दोनों ही कहाँ से संबंधित है? यहाँ पर मध्य प्रदेश से। एससीओ की 21वीं वार्षिक बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये की गई है आपके ताजिकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत में नवीनतम ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त समुद्र तटों का कौन सा जोड़ा सत्य नहीं है? तो यहाँ पर घोघला कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं इलेवन नंबर पर, और QS based student cities ranking 2021 में मुंबई शहर की रैंक क्या है? तो यहाँ पर 106 नंबर की रैंक है। सेहत ओपीडी पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा जारी की गया, किया गया है? तो ये रक्षा मंत्रालय के द्वारा। देखिए सेहत वाला है तो सेहत नाम सुन के आप कहीं यहाँ पर अपना आंसर स्वास्थ्य मंत्रालय मत कर दीजिएगा, तो इसका आंसर क्या रहेगा? रक्षा मंत्रालय रहेगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल सहित अन्य उपकरण खरीदने के लिए समझौता किया है? तो ये किया है फिलीपींस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि 15 January 2021 को भारतीय सेना द्वारा किस मैराथन का आयोजन किया गया था? तो ये किया गया था विजय रन का। पीएम स्वनिधि योजना हेतु लक्षित समूह है क्या है? तो ये फेरी वाले। नेक्स्ट है, कृषि क्षेत्र के प्रत्यक्ष समाधान हेतु केंद्र सरकार द्वारा कौन सी ऑनलाइन सुविधा शुरू की गई है? तो ई कृषि संवाद। नेक्स्ट है यहाँ पर 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का खाका तैयार करने के लिए किस समिति का गठन किया गया है? तो अशोक दलवई समिति का। वर्ष 2020-21 हेतु खाद्यान्न उत्पादन के लिए केंद्र सरकार ने कितना लक्ष्य निर्धारित किया है? तो 301 मिलियन टन का। सर्वश्रेष्ठ फीचर के लिए ऑस्कर पुरस्कार 2020 किस फिल्म ने जीता? तो ये जीता था पैरासाइट ने। नेक्स्ट है यहाँ पर यूएनईपी तुंजा इको जनरेशन के लिए भारत की क्षेत्रीय राजदूत कौन है? तो चारू स्मिता है। चलते हैं नेक्स्ट सेट पर, सेट नंबर फाइव में, कि भारत में पहली बार पेपरलेस पेपरलेस बजट कब पेश किया गया? तो 2021-22 का जो बजट था वो पेपरलेस था। टोक्यो पैरालंपिक में स्वर्ण पदक विजेता बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत बिहार के किस जिले के रहने वाले हैं? तो ये वैशाली के। 66 नंबर का जो फिल्म फेयर पुरस्कार था 2021 में, इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है तापसी पन्नू को। वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा है? तो ये है इराक। टोक्यो पैरालंपिक में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता? तो ये जीता भाविना पटेल ने। सड़क सुरक्षा सप्ताह 2021 की थीम क्या है? तो यह है save yourself to save your family. Next question देखिएगा कि वन विकास योजना किस संस्था ने शुरू की है? तो ये की है ट्राइफेड ने। और किस महिला ने स्वीडन की पहली प्रधानमंत्री का पद संभाला है? तो मैंडालेना एंडरसन ने। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 101 नंबर का जो सदस्य राष्ट्र है वो कौन बना है? तो वो बना है अप, अपना अमेरिका। नेक्स्ट है यहाँ पर चर्चित उपन्यास the promise के लेखक कौन है? तो डेमन गलगुट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ICC cricket hall of fame में हाल ही में किसे शामिल किया गया है? तो इसमें देखिए आपका शॉन पोलक को भी शामिल किया गया है, महिला जयवर्धने को भी और जेनेट ब्रिटिन को भी। तो यहाँ सभी को शामिल किया गया है जो भी आपको ऑप्शन दिए गए हैं। तीसरे एशियन यूथ गेम्स 2022 का आयोजन किस देश में होगा? तो ये आपका किया जाएगा चाइना के अंदर। भारत को किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था का एग्जीक्यूटिव बोर्ड और वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का सदस्य निर्वाचित किया गया है? तो यूनेस्को का। नेक्स्ट है यहाँ पर कि UNESCO ABU peace media awards किस भारतीय संस्था को दिया गया है? तो ये आपका दिया गया है दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो को। किन किन भारतीय शहरों में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की गई है? तो ए और सी, यानी कि इंदौर और भोपाल दोनों में। नेक्स्ट है यहाँ पर कौन सा सुमेलित नहीं है? तो एक्स शक्ति अभ्यास भारत श्रीलंका जो है ये यहाँ पर सुमेलित नहीं है, बाकी के सारे सुमेलित हैं। चौथा वन प्लेनेट सम्मेलन किस शहर में आयोजित हुआ है? तो पेरिस में। बिरसा मुंडा की 25 फीट ऊंची प्रतिमा हाल ही में झारखंड के भगवान बिरसा मुंडा की स्मृति उद्यान एवं संग्रहालय में स्थापित की गई है। इस प्रतिमा के डिजाइनर कौन है? तो राम वी सुतार हैं। भारत के बहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो मित्राभ गुहा। भारत ने किस वर्ष तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करने की घोषणा की है? तो ये की है 2070 तक। नेक्स्ट हम हमारा सेट नंबर छः है। तो ये देखिए केंद्रीय बजट 2021-22 में अर्बन स्वच्छ भारत मिशन 2.0 को आवंटित निधि क्या है? तो करोड़ों में बतानी है, तो एक लाख इकतालीस हजार छह सौ अठहत्तर करोड़। निवेश बढ़ाने हेतु नागरिकता नीति 2021 की शुरुआत किस देश ने की है? तो ये की है यूएई ने। नेक्स्ट है यहाँ पर कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक भारतीय Railway को ग्रीन Railway बनाने का लक्ष्य घोषित किया है? तो 2030 तक। राष्ट्रीय बालिका दिवस 2021 के अवसर पर किस राज्य ने एक छात्रा सृष्टि गोस्वामी को एक दिन के लिए राज्य का मुख्यमंत्री बनाया? तो ये उत्तराखंड की राज्य सरकार ने। भारत के किस शहर में आपदा प्रबंधन पर पांचवी कांग्रेस का आयोजन किया गया? तो नई दिल्ली। नेक्स्ट है यहाँ पर मैसूर घोषणा 2021 किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह है पंचायती राज संस्थाओं द्वारा कॉमन न्यूनतम सेवा उपलब्धता हेतु। दोस्ती अभ्यास में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो ऑस्ट्रेलिया। कौन यहाँ पर सुमेलित है? तो सभी सुमेलित है, यानी कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न 2021 जो 22 है वो 12 व्यक्तियों को दिया गया है, सॉरी ये 2021 है, तो 2021 में जो है 12 व्यक्तियों को दिया गया है। और अर्जुन पुरस्कार 2021 जो है ये आपके 35 व्यक्तियों को मिला है। और साथ ही साथ आपका पद्म पुरस्कार 2021 जो है ये आपका 29 महिलाओं को दिया गया है। अक्रॉस नामक अम्ब्रेला योजना जो है वो किस मंत्रालय की पहल है? तो ये किसकी है? पृथ्वी मंत्रालय की, ध्यान रखिएगा। भारत में सबसे लंबा एक्सप्रेसवे कौन सा है? तो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा 11 नंबर कि मूंगफली उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? मूंगफली में गुजरात है। देखिए मैं से मूंगफली और गै से गुजरात, ये देखिए मूंग और फिर ये हो गया हमारा फली, तो मूंगफली में कौन सा राज्य है? तो मैं से मूंगफली और गै से गुजरात, तो मूंगफली के उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य हमारा हो गया गुजरात। नेक्स्ट है यहाँ पर कि भारत के 40वें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में किस राज्य की साझेदारी जो है राज्य का दर्जा दिया गया है? राज्य की साझेदार राज्य का दर्जा दिया गया है, तो ये दिया गया है बिहार को। हाल ही में शुरू की गई एकीकृत लोकपाल योजना किसके द्वारा संचालित एवं नियंत्रित है? तो ये है आपके आरबीआई के द्वारा। भारतीय वायुसेना में शामिल मिराज 2000 जो विमान है वो किस देश से आयात किया गया है? तो ये आपका आयात किया गया है, पता होना चाहिए आपको, फ्रांस से। अगला है यहाँ पर इंडिया इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये आपका ऑक्सफाम इंडिया के द्वारा जारी की गई है। चक्रवातों के नामकरण के संदर्भ में कौन सा यहाँ पर असत्य है? तो यहाँ पर डी वाला असत्य है, यानी कि देखिए आपको मैं इसको क्लैरिफाई कर देता हूँ, 4 और फिर उसके बाद हमारा यहाँ पर आपका 7 नंबर, 4 का मतलब है यहाँ पर 1 2 3 4, तो देखिए ये निसर्ग बांग्लादेश और फिर आपका एट्थ नंबर तो निवार यहाँ पर इराक, ये भी गलत है आपका। नाइन्थ नंबर पर है यहाँ पर अपना अम्फान म्यांमार, ये भी गलत है। और टेंथ नंबर पर ओखी पाकिस्तान, तो ये आपके गलत है। 8 दिसंबर 2021 को जारी 2021 के अंतिम मौद्रिक नीति के संदर्भ में कौन सा यहाँ पर सुमेलित है? तो सभी यहाँ पर सुमेलित है कि बैंक दर जो थी वो 4.5% थी और यहाँ पर 4.25%, ठीक है। एसएलआर जो था आपका 18% था और यहाँ पर एमएसएफ जो है 4.25% था। अगर आप इन सभी के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो हमारा एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जीके की पाठशाला, उसमें जाकर आपको यहाँ पर आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी है जिसमें कि एसएलआर है, आपका बैंक रेट है, आपका एमएसएफ है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में आपको रेपो रेट हो गया, तो ये सीआरआर हो गया, इन सब के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी कि ये क्या होते हैं और किस तरह से लागू होते हैं, किस तरह से हम हमारा जो ब्याज है वो डिसाइड होता है, वो सारी चीज़ें आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी।
अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि किस राज्य के हैदरपुर आर्द्र भूमि को रामसर साइट घोषित किया गया है? तो ये उत्तर प्रदेश। भारत में ब्लू फ्लैग प्रमाणित समुद्र तटों की संख्या कितनी है? तो 10 है। भारतीय वनडे टीम का नया कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो रोहित शर्मा जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, नेक्स्ट मतलब हमारी शिफ्ट है सेवन नंबर की, कि बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा केंद्रीय बजट 2021 में भारतीय Railway हेतु कितने करोड़ आवंटित करने की घोषणा की गई है? तो 1.1 लाख, ठीक है, ये करोड़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, शिल्पग्राम महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है असम में। और छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? तो नीलमणि फूकन को। प्रवासी भारतीय दिवस 2021 की थीम क्या थी? तो आत्मनिर्भर भारत में योगदान इसकी जो है थीम थी। नेक्स्ट है यहाँ पर कि अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो 184 है। भारत का नया सीडीएस किसे नियुक्त किया गया है? तो मनोज मुकुंद नरवणे जी को। बीबी लाल को किस क्षेत्र में योगदान हेतु पद्म विभूषण 2021 दिया गया है? तो पुरातत्व विभाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि विश्व उपभोक्ता दिवस 2021 की थीम क्या थी? तो ये थी टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन। नेक्स्ट है यहाँ पर किस खेल के प्रसिद्ध कोच तारक सिन्हा का नवंबर 2021 में निधन हो गया? तो क्रिकेट के। अगला है यहाँ पर बिहार के पैरा खिलाड़ी प्रमोद भगत सिंह, भगत है यहाँ पर भगत सिंह नहीं है, भगत है। भगत जो है वो किस खेल से संबंधित हैं जिन्हें हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मिला है? तो वो थे हमारे पैरा बैडमिंटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि लोकतंत्र, राजनीति और धर्म पुस्तक के लेखक कौन है? तो डॉक्टर ए प्रकाश सूर्य। इस क्वेश्चन को भी आप स्टार मार्क करके ले जाइएगा एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा ट्वेल्व नंबर का कि लवलीना बोरगोहेन को किस अभियान या योजना का या कार्यक्रम का जो है ब्रांड एम्बेसडर जो है असम सरकार ने बनाया है? तो समग्र शिक्षा अभियान का। गणतंत्र दिवस 2022 में शामिल होने के लिए भारत ने निम्न में से किसे आमंत्रित किया है? तो मध्य एशिया के पाँच देशों के राष्ट्रपतियों को, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा क्योंकि अब आने वाला है गणतंत्र दिवस। राशन आपके ग्राम योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो ये की है मध्य प्रदेश ने। और आपको पता है कि मुख्यमंत्री भू अधिकार, भू अधिकार आवास योजना जो है ये भी आपके मध्य प्रदेश की है और साथ ही साथ जन सुनवाई योजना जो है ये भी आपके मध्य प्रदेश की है। तो मध्य प्रदेश से तीन योजनाएं आपकी अब तक निकल कर आ गई। राशन आपके ग्राम योजना हो गई और मुख्यमंत्री अधिकार भू आवास योजना हो गई और तीसरी आपका हो गया जन सुनवाई योजना। अगला देखिए, बाईसवां हॉर्नबिल फेस्टिवल 2021 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो नागालैंड में। जैसा कि शुरू में क्वेश्चन आया था, आपको पूछा गया था कि कौन सा यहाँ पर ये संस्करण था इसका, तो बाईसवां संस्करण था। उस टाइम में मैंने आपको बताया था कि आगे ये क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा। और देखिए ये जो हॉर्नबिल महोत्सव है ये आपसे पूछा जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि हॉर्नबिल महोत्सव जो है वो भारत के किस राज्य में मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपके नागालैंड में। नेक्स्ट है यहाँ पर निम्न में से किसने पहली गैर जीएम आनुवंशिक रूप से संशोधित जो है शाकनाशी सहिष्णु चावल की किसमें विकसित किए हैं? तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने। क्रिस्प एम टूल निम्न में से किससे संबंधित है? तो मनरेगा के तहत भौगोलिक सूचना प्रणाली जीआईएस आधारित वाटरशेड योजना में जलवायु सूचना का एकीकरण। नेक्स्ट है यहाँ पर Indian innings the journey of Indian cricket from 1947 नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हैं अयाज मेनन। किस राज्य ने भारत का पहला प्रमाणित जैविक फल कीवी लॉन्च किया है? तो ये किया है अरुणाचल प्रदेश ने। कॉलिंस डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है? तो एनएफटी को। किसको किया है? एनएफटी को। अब चलते हैं सेट नंबर एट पर। केंद्रीय बजट 2021-22 का बजट कितने बुनियादों पर आधारित है? तो छह बुनियादों पर। नेक्स्ट है यहाँ पर गोवा मुक्ति दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 19 दिसंबर को, हाल ही में गया है 19 दिसंबर। पीएम मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जिले में गंगा एक्सप्रेस वे की शुरुआत जो आधारशिला है वो रखी गई है? तो ये रखी गई है शाहजहांपुर में। रामनाथ कोविंद द्वारा किस देश में श्री रमन काली मंदिर का उद्घाटन किया गया? तो बांग्लादेश में। प्राइस सॉरी प्राइड है और प्रेजुडिस एंड पंडित्री पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं शशि थरूर। अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन 2021 का आयोजन किस शहर में हुआ? तो ये हुआ है आपके वाराणसी में। सुपर टाइफून राय ने किस देश को प्रभावित किया है? तो इसने प्रभावित किया है आपके फिलीपींस और पलाऊ को। दक्षिण एशियाई एशियाई फुटबॉल फेडरेशन चैंपियनशिप SAFF द्वारा 2022 में सैफ महिला चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा भारत में। किस भारतीय पैरालंपिक खिलाड़ी ने पैरालंपिक्स स्पोर्ट्स अवार्ड्स 2021 में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है अवनी लेखरा ने। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अवनी लेखरा भारत के किस राज्य से संबंधित हैं। भांग की खेती और उपयोग को वैध बनाने वाला यूरोपीय संघ का पहला देश कौन बना है? तो ये बना है आपका माल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं इलेवन नंबर के। तो यहाँ देखिए इलेवन नंबर का क्वेश्चन है, किस देश ने नरेंद्र मोदी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ the Druk Gyalmo भी इसे कहते हैं, ज्ञानली, ठीक है, ज्ञानली क्या है, ज्ञानली ऐसे है, ज्ञानली, ठीक है, ज्ञानली। और यहाँ पर नगदग पैल की खोगलों से सम्मानित करने की घोषणा की है, तो ये भूटान ने की है। ध्यान रखिएगा कि भूटान ने जो है अपना सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो है यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री को दिया है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि राष्ट्रीय स्तर की प्रथम खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग का नई दिल्ली में उद्घाटन किसने किया? तो ये किया अनुराग ठाकुर ने। और किस भार, भारतीय को इंटरपोल की कार्यकारी समिति में एशिया का प्रतिनिधि चुना गया है? तो प्रवीण सिन्हा जी को चुना गया है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि टेस्ट क्रिकेट के पदार्पण मैच में शतक बनाने वाले कौन से नंबर के बल्लेबाज जो है श्रेयस अय्यर हैं? तो ये सोलहवें नंबर के हैं। पंद्रहवां दोस्ती अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया मालदीव में। मूडीज ने 2021-22 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये लगाया है 9.3 परसेंट। तेजस्विनी और हौसला योजनाओं का शुभारंभ जम्मू कश्मीर में किसने किया है? तो निर्मला सीतारमण ने। भारत सरकार ने वेतन दर सूचकांक का आधार वर्ष बदलकर क्या कर दिया है? तो 2016 कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस राज्य की मंत्रिमंडल ने साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये दी है मध्य प्रदेश।
किस देश ने भारत की गो फर्स्ट एयरलाइंस की श्रीनगर शारजा उड़ान के हवाई जहाज़ों को अपने वायु क्षेत्र से गुजरने से मना कर दिया? तो ये मना कर दिया पाकिस्तान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए सेट नंबर नाइन के कि विश्व स्तर पर कपड़ा उद्योग को प्रतिस्पर्धी बनाने हेतु बजट 2021 में कौन सी योजना का प्रावधान है? तो मित्र योजना का। खेल नर्सरी योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो ये हरियाणा ने की है। और अल्पसंख्यक अधिकार दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 18 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि Resilient United Nations in a Divided World नामक पुस्तक निम्न में से किसकी आत्मकथा है? तो यह है बान की मून की। राष्ट्रीय अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? तो 27 नवंबर को। भारत की तीनों सेनाओं के मध्य दक्षिण शक्ति अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ है राजस्थान में। नेक्स्ट है यहाँ पर एशियाई युवा खेल 2025 की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? तो उज्बेकिस्तान के द्वारा। आयुर्वेद पर्व 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में। ध्यान रखिएगा, आयुर्वेद पर्व का जो है यहाँ पर आयोजन किया गया। और यहाँ पर देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पीएम कृषि सिंचाई योजना को किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी है? तो 2025-26 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि फ्रांसीसी लग्जरी फैशन हाउस शनेल का सीईओ किस भारतवंशी को नियुक्त किया गया है? तो लीना नायर को। किसको किया गया है? लीना नायर को। और 11 नंबर का क्वेश्चन है हमारा, कृषि और खाद्य प्रसंस्करण पर राष्ट्रीय सम्मेलन गुजरात के किस शहर में आयोजित हुआ? तो आनंद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विवाह के लिए महिलाओं की न्यूनतम कितने वर्ष निर्धारित करने वाले प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है? तो 21 वर्ष। ठीक है, विवाह की आयु, ठीक है, तो 21 वर्ष करने की यहाँ पर मंजूरी प्रदान की गई है। एशियाई विकास बैंक एडीबी ने 2021-22 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये लगाया है आपके 9.7%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन कौन बने हैं? तो मनोज मुकुंद नरवणे जी। एशियाई पैसिफिक रोबोटिक प्रतियोगिता रोबोकॉन 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो नई दिल्ली में। और मरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है? तो ये किया है वैक्सीन को। चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं आपके पेट्र फियाला, ठीक है, पेट्र फियाला। अगला है यहाँ पर नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी गरीबी सूचकांक में देश का एकमात्र जिला कौन सा है जहां जीरो परसेंट गरीबी पाई गई है? तो यह है कोट्टायम। 28 नवंबर 2021 को एनसीसी का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो 73 नंबर का। कौन सा मनाया गया है? 73 नंबर का। राष्ट्रीय परिवार और स्वास्थ्य सर्वेक्षण के अनुसार भारत में प्रति 1000 पुरुषों के अनुपात में महिलाओं की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर 1020 है। अगला है यहाँ पर देखिए सेट नंबर 10 का पहला क्वेश्चन कि केंद्रीय बजट 2021-22 में कितनी राशि तक कर योग्य आय के लिए विवाद समाधान समिति के गठन का प्रावधान है? तो यहाँ पर 50 लाख तक।
और यहाँ पर contested lands India China and the boundary dispute पुस्तक के लेखक कौन है? तो मरूफ रजा जी हैं। सी एस I R जिज्ञासा कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चों की पहली भारतीय वर्चुअल साइंस लैब किसने लॉन्च की है? तो ये की है जितेंद्र सिंह जी ने। नेक्स्ट है यहाँ पर भारतीय सुरक्षा बलों का सागर शक्ति अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये गुजरात में हुआ है। और इक्कीसवां भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया आपके नई दिल्ली में। किस शहर की दुर्गा पूजा को यूनेस्को की अमूर्त विरासत का दर्जा मिला? तो कोलकाता की। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि किस देश ने टीथर नामक क्रिप्टो करेंसी के उपयोग को अनुमति दी है? तो ये म्यांमार ने। और नवंबर 2021 का ICC player of the month पुरुष किसे चुना गया है? तो डेविड वार्नर को। भारतीय खेल पत्रकार महासंघ एस जे एफ आई पदक 2021 किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? तो सुनील गावस्कर जी को। और विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपके दो दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ इलेवन नंबर कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का प्रतिष्ठित गोल्डन पिकॉक पुरस्कार किसे मिला है? तो रिंग वांडरिंग को। और किस देश ने आम जनता के लेदर कोट पहनने और इसकी बिक्री पर रोक लगा दी है? तो ये उत्तर कोरिया ने। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 2021 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो नागालैंड में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस देश ने सबसे बड़ा ऑर्केस्ट्रा का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया है आपके वेनेजुएला ने। किसने बनाया है ये? वेनेजुएला ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन नंबर कि किस राज्य ने मोटर वाहन कराधान संशोधन विधेयक 2021 पारित किया है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश ने। टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर 2021 किसे घोषित किया है? तो एलन मस्क को। किस राज्य के मिथिला मखाना को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है आपके बिहार के। नेक्स्ट है यहाँ पर कि ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान है यहाँ पर 66 नंबर का। किस राज्य सरकार ने एक से लेकर आठवीं तक के पाठ्यक्रम में नए विषय के तौर पर जलवायु परिवर्तन को जोड़ने का फैसला किया है? तो ये किया है महाराष्ट्र ने। नेक्स्ट है यहाँ पर कि ताशकंद में आयोजित राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में भारतीय भारोत्तोलक अजय सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर सेट नंबर 11 का पहला क्वेश्चन है कि केंद्रीय बजट 2021 में प्रमुख भारतीय भाषाओं में शासन एवं नीति संबंधी ज्ञान उपलब्ध कराने हेतु किस मिशन की घोषणा की गई है? तो राष्ट्रीय भाषा अनुवाद मिशन की। वर्तमान में ऑपरेशन ग्रीन मिशन के तहत कौन सा शामिल है? तो यहाँ पर प्याज। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 18 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला है यहाँ पर कि Raj Kapoor the master at work नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं जिसे वेंकैया नायडू द्वारा विमोचित किया गया है? तो यह है राहुल खैल। दुनिया के किन देशों में महिलाओं के विवाह की न्यूनतम आयु 21 वर्ष निर्धारित है? तो सिंगापुर।
राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर 14 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि आरबीआई ने हाल ही में किसे पेमेंट्स बैंक को, किस पेमेंट्स बैंक को अनुसूचित बैंक का दर्जा दिया है? तो यहाँ पर किसे दिया है? ये दिया है आपके पेटीएम को। म्यांमार की पूर्व काउंसलर आंग सान सू की को कितने साल के जेल की सजा सुनाई गई है? तो चार साल की। डिक्शनरी डॉट कॉम ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है? तो यहाँ पर एलीशिप को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि आरबीआई के अनुसार भारत का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब किसे घोषित किया गया है? तो गुजरात को घोषित किया गया है। नेक्स्ट देखिएगा इलेवन नंबर का हमारा क्वेश्चन है कि Abu Dhabi grand prix 2021 formula one का खिताब जो है उसके विजेता कौन है? तो मैक्स वेरस्टापन है। फाइड विश्व शतरंज चैंपियनशिप एफ I D E 2021 का विजेता कौन है? तो यह है मैग्नस कार्लसन। कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए आत्मनिर्भर कृषक कृषक विकास योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो ये की है आपके उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट है यहाँ पर किस देश के प्रसिद्ध उपन्यासकार एनी राइस का निधन हो गया? तो ये अमेरिका के थे। डीआरडीओ ने supersonic missile assisted torpedo system का परीक्षण किया है तो व्हीलर द्वीप में। अगला है यहाँ पर वर्ष 2021 का बैलोन डी और अवार्ड जो किस फुटबॉलर ने जीता है? तो ये जीता है लियोनल मेसी ने। अगला है यहाँ पर world wide cost of living index 2021 में दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो यह है तेल अवीव। सऊदी अरब द्वारा नामित जवाद चक्रवात की उत्पत्ति कहाँ पर हुई? तो ये बंगाल की खाड़ी में हुई। किस राज्य की पुलिस द्वारा कॉल your cop नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो नागालैंड। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर विश्व ड्रग रिपोर्ट 2021 किस संगठन द्वारा जारी की जाती है? तो ड्रग्स एंड क्राइम पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय द्वारा। ठीक है, अगला है यहाँ पर सेट नंबर ट्वेल्व कि केंद्रीय बजट 2021-22 में रक्षा सेवाओं के लिए आवंटन को पिछले वर्ष के चार पॉइंट इकहत्तर लाख करोड़ की तुलना में बढ़ाकर कितने लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है? तो चार पॉइंट अठहत्तर लाख करोड़ इसे कर दिया गया है। शौर्य वीरता पुरस्कार से 2021 में किसको सम्मानित किया गया? तो महेश कुमार भूरे जी को। Cooking to save your life पुस्तक के लेखक कौन है? तो अभिजीत बनर्जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस पुलिस स्टेशन को गृह मंत्रालय द्वारा वर्ष 2021 का सर्वश्रेष्ठ भारतीय पुलिस स्टेशन चुना गया है? तो सदर बाजार को। उत्कर्ष 2022 का संबंध किससे है? तो आरबीआई से। और तीर्थ पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अयोध्या से किस शहर के बीच रामपथ यात्रा एक्सप्रेस चलाई गई है? तो पुणे। ठीक है, पुणे और यहाँ पर अयोध्या से, अयोध्या से पुणे। और नेत्रहीनों के राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट 2021 किस टीम ने जीता है? तो ये जीता है आपका आंध्र प्रदेश ने। पीवीसी प्लास्टिक से बना भारत का पहला क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, तो ये किसने किया है? एचएसबीसी इंडिया ने। Time magazine excellence iconic awards 2021 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो डीसी सिंघानिया जी को। नेक्स्ट है यहाँ पर कि वर्ष 2030 तक किस हवाई अड्डे ने शुद्ध कार्बन उत्सर्जन हवाई अड्डा बनने की घोषणा की है? तो ये की है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 कि राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु स्ट्रीट परियोजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो ये की है केरल ने। और नेक्स्ट यहाँ पर ऑल इंडिया रेडियो ने युवाओं के लिए बावन सप्ताह तक चलने वाला कौन सा कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो एयर नेक्स्ट। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का कौन सा स्थापना दिवस जो है दिसंबर 2021 को मनाया गया? एक दिसंबर 2021 को मनाया गया, तो सत्तावनवा। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव जो है कितने चरणों में संपन्न हुआ? तो आठ चरणों में। और चौबीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2021 की थीम क्या थी? तो युवा है उत्साह नए भारत का। पीएम नरेंद्र मोदी ने तीनों नए कृषि कानून वापस करने की जो घोषणा थी वो कब की? तो ये घोषणा की गई थी 19 नवंबर 2021 को। नेक्स्ट है यहाँ पर लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि के संरक्षण हेतु गठित समिति के अध्यक्ष कौन हैं? तो इसके अध्यक्ष हैं जी किशन रेड्डी। भारत और बांग्लादेश के बीच संचालित तीसरी रेलगाड़ी का नाम क्या है? तो मिताली एक्सप्रेस है। नेक्स्ट है यहाँ पर भारत में यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासतों की कुल संख्या कितनी हो गई है? तो 14 हो गई है। नेक्स्ट है ए यू के यू एस का पूर्ण रूप क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूके हो गया, यूनाइटेड किंगडम हो गया और यूनाइटेड स्टेट्स हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए सेट नंबर थर्टीन का पहला क्वेश्चन कि Bangladesh liberation at the rate fifty years Bijoy with synergy India Pakistan war 1971 का विमोचन किसने किया? तो मनोज मुकुंद नरवणे जी ने। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो दिसंबर को। काशी विश्वनाथ धाम कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया? तो नरेंद्र मोदी जी ने। और एशियाई रोइंग चैंपियनशिप में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो छह पदक यहाँ पर भारत ने जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि आईसीटीपी रामानुजन पुरस्कार 2021 का पुरस्कार जो है वो किस भारतीय गणितज्ञ को दिया गया? तो ये दिया गया नीना गुप्ता जी को। और जिस दिन इन्हें पुरस्कार मिला था मैंने आपको यहाँ पर पोस्ट करके भी ये बताया था अपने चैनल के अंदर, ठीक है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2021 का एक 2021 को जो है वो क्या घोषित किया है? तो प्रिजर्वेंस। किस देश ने तबलीगी जमात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो सऊदी अरब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत द्वारा किस वर्ष जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की जाएगी? तो ये की जाएगी 2023 के अंदर। किस महिला फुटबॉलर ने 2021 का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर जो अवार्ड होता है बैलून डी और अवार्ड जीता है? तो ये एलेक्सिया पुटेलस ने जीता है। भारत पर्यटन विकास निगम का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो ये संबित पात्रा जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है यहाँ पर किस राज्य की पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड प्रदान किया गया है? तो यहाँ देखिए इसका आंसर हम देख लेते हैं। तो इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश की पुलिस को। किसे दिया गया है? हिमाचल प्रदेश की पुलिस को।
India young water professional programme का पहला संस्करण किसने लॉन्च किया? तो गजेंद्र सिंह शेखावत ने। भारत का पुनर्नवीनीकरण पीवीसी प्लास्टिक से बना क्रेडिट कार्ड किस संस्था ने लॉन्च किया है? तो एचएसबीसी इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस देश ने राफेल नडाल के जन्मदिन को राष्ट्रीय टेनिस दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो ये किसने लिया है? स्पेन। अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 का सातवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये पणजी में। नई दिल्ली में स्वर्णिम विजय वर्व विजय पर्व जो है 2021 का शुभारंभ किसने किया? तो राजनाथ सिंह जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया गया? तो ये बलरामपुर में। डीआरडीओ और भारतीय वायुसेना ने कहां पर स्टैंड ऑफ एंटी टैंक ऐसे एंटी मिसाइल का परीक्षण किया? तो पोखरण में। भारतीय मूल के किस व्यक्ति को अमेरिकी व्हाइट हाउस कार्मिक कार्यालय का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो गौतम राघवन जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सीनियर राष्ट्रीय महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2021 को किस टीम ने जीता है? तो ये जीता है मणिपुर ने। अपने नेक्स्ट सेट का पहला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि महिला टेनिस संघ डब्ल्यूटीए के प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड किसने जीता है? तो एशले बार्टी ने जीता है। फोर्ब्स द्वारा जारी 2021 की दुनिया की 100 सबसे सबसे शक्तिशाली महिलाओं में प्रथम स्थान पर कौन है? तो मैकेंजी स्कॉट हैं। और अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 दिसंबर को। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत किस स्थान पर है? तो 142वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, असम सरकार द्वारा वर्ष 2021 में असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? तो रतन टाटा को। Naoroji pioneer of Indian nationalism पुस्तक के लेखक कौन हैं जिन्हें कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ पुरस्कार 2021 हेतु चुना गया है? तो दिनयार पटेल जी को। भारतीय सेना का helicopter M I one seven B five आठ दिसंबर 2021 को तमिलनाडु के किस क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो गया? तो कुन्नूर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि व्यासी जल विद्युत परियोजना का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है देहरादून में। और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा राष्ट्रीय कालिदास सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो पंडित भजन सिपोरी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अलका उपाध्याय जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा और ऊपर है, हाँ, बहरीन में आयोजित चौथे एशिया युवा पैरा खेल 2021 में भारत ने कुल कितने पदक यहाँ पर जीते हैं? तो भारत ने यहाँ पर 41 पदक जीते हैं। किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कोनिजेती रोसैया का निधन हो गया? तो आंध्र प्रदेश के। भारतीय नौसेना के सर्वेक्षण पोत संधायक को कहाँ जलावतरित किया गया? तो कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भुवनेश्वर में आयोजित जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2021 का खिताब किस देश ने यहाँ पर जीता है? तो ये जीता है अर्जेंटीना ने।
भारत और मालदीव के बीच एक्यूवेरिन सैन्य अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये मालदीव में आयोजित हुआ है। बजट 2021-22 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति हेतु कितना बजट निर्धारित किया गया है? तो चौंतीस हज़ार तीन सौ करोड़ का। मिजोरम के नए राज्यपाल कौन है? तो हरि बाबू कंभमपति, ठीक है, हरि बाबू कंभमपति। अगला है यहाँ पर स्पिन योजना किस मंत्रालय के अधीन संचालित है? तो सूक्ष्म लघु व उद्योग मंत्रालय के अधीन। अगला है यहाँ पर ब्लू फ्लैग प्रमाणन तट ईडन कहाँ पर स्थित है? तो यह है पुडुचेरी में, ठीक है, कहाँ पर है? पुडुचेरी में। बिहार का पहला पक्षी महोत्सव कलरव कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये जमुई में आयोजित हुआ था, ठीक है, नाम ध्यान रखिएगा जमुई। नेक्स्ट सेट का पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि विश्व न्याय परियोजना डब्ल्यूजेपी के रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो 79 नंबर। विश्व आयोडीन अल्पता दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 अक्टूबर को। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में किदाम्बी श्रीकांत ने कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक। चिली के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो गैब्रियल बोरिक जो हैं चिली के नए राष्ट्रपति हैं। प्रोजेक्ट पी फिफ्टीन बी के तहत निर्मित स्टेल्थ डिस्ट्रॉयर मोरमुगाओ के लिए पहला समुद्री परीक्षण किया गया है। इसका निर्माण कहां पर किया गया है? तो मझगांव शिप बिल्डर्स ने किया है, ठीक है। किस देश का स्वतंत्रता प्रतीक जोमो सूप को यूनेस्को ने अमृत सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया है? तो हैती। खेलों को बढ़ावा देने हेतु खेल नर्सरी योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो ये हरियाणा ने की है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हाल ही में किस राज्य में स्थित पन्ना टाइगर रिजर्व में पहली बार एक इंडियन डेजर्ट कैट को देखा गया है? तो ये मध्य प्रदेश। किस शहर ने दुनिया की सबसे लंबी बांसुरी बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है? तो पीलीभीत। नेक्स्ट यहाँ पर उड़ान योजना किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये राजस्थान के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि यूनेस्को का पहला मार्शल आर्ट्स शिक्षा पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो कुंगफू नन को। नेक्स्ट यहाँ पर दक्षिण एशियाई क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई? तो नागालैंड में। इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो मोहित जैन बने हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बच्चों के लिए उपयोग की आपातकालीन मंजूरी प्राप्त करने वाली वैक्सीन कोवैक्स की निर्माता कंपनी कौन है? तो एस I I. अगला है यहाँ पर व्हाट्सएप ने भारत के कितने गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है? तो 500। दुनिया के सबसे प्रशंसित पुरुषों की सूची में नरेंद्र मोदी का स्थान कौन सा है? तो यहाँ पर आठवां है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि स्वर्ण मयूर प्रबंधन पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है सेल को, यानी कि steel authority of India limited. अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की चौथी महासभा की अध्यक्षता किसने की है? तो आर के सिंह ने की है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में भूदान ग्रोव पट्टिका का अनावरण किया है? तो इसराइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत के पूर्व थल सेना अध्यक्ष और वर्तमान में देश के सीडीएस अधिकारी जनरल विपिन रावत का किस हेलीकॉप्टर के दुर्घटनाग्रस्त होने के कारण यहाँ पर निधन हो गया था? यहाँ देखिए हेलीकॉप्टर का नाम पूछ दिया है, M I seventeen V five, ध्यान रखिएगा M I सेवनटीन वी फाइव, ये नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ पर देखिए हेलीकॉप्टर का नाम पूछ लिया गया। नेक्स्ट सेट का पहला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 20 दिसंबर को। कैमरून गणराज्य में भारत का उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो अनिद बनर्जी को। और B W F world badminton championship के फाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो किदाम्बी श्रीकांत बने हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर 20 से 25 दिसंबर तक आयोजित सुशासन सप्ताह 2021 की थीम क्या है? तो इसकी जो थीम है वो है प्रशासन गांवों की ओर। भारत और फ्रांस के बीच तीसरी वार्षिक रक्षा वार्ता कहाँ आयोजित की गई? तो ये आयोजित की गई नई दिल्ली में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ट्रू कॉलर द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार स्पैम कॉल से सर्वाधिक प्रभावित देश के संदर्भ में सही कथन कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए ब्राजील प्रथम स्थान पर है और भारत चौथे सर्वाधिक प्रभावित देशों में है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों ही यहाँ पर जो है सही कथन है। महिलाओं के वित्तीय सशक्तिकरण हेतु किस राज्य ने मिशन शक्ति लिविंग लैब शुरू करने की घोषणा की है? तो ये की है ओडिशा ने। और हाल ही में किस एशियाई देश में 2300 साल पुराना बौद्ध मंदिर मिला है? तो ये मिला है पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर ऋषभ पंत को किस राज्य सरकार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर जो है बनाया है? तो ये बनाया है उत्तराखंड ने। अगला क्वेश्चन है इसी शिफ्ट का, इसी सेट का कि भारत सरकार ने ग्रामीण युवाओं को कुशल बनाने के लिए किस कंपनी के साथ करार किया है? तो इन्फोसिस। ध्यान रखिएगा किसके साथ करार किया है? इन्फोसिस के साथ, ठीक है, इन्फोसिस के साथ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर किस देश ने सुरक्षा उपायों के मुद्दे पर नाटो के साथ समझौता किया है? तो यहाँ पर देश नहीं होगा, यहाँ पर किस राज्य होगा? तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा हरियाणा। उड़ान योजना की शुरुआत किस राज्य द्वारा की गई है? तो राजस्थान के द्वारा उड़ान योजना की शुरुआत की गई है। किस राज्य के कुमायूं चूरा तेल को सितंबर 2021 में जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये है यहाँ पर उत्तराखंड। और Railway के आधुनिकीकरण से संबंधित नवगठित समिति कौन सी है? तो सैम पित्रोदा समिति। हाल ही में गेल द्वारा किस राज्य में बायोएथेनॉल संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो गुजरात। और गेल का फुल फॉर्म भी ध्यान रखिएगा, gas authority of India limited, क्योंकि कई बार ये आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर India's ancient legacy of wellness नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो doctor Rekha Chaudhary. BBC sports personality of the year 2021 की विजेता कौन है? तो ये हैं एमा राडुकानु। और यहाँ पर पूर्वोत्तर सीमांत Railway को किस प्लान के लिए बेस्ट इनोवेशन अवार्ड दिया गया है? तो प्लान बी के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर समुद्र के ऊपर भारत का पहला ऊर्ध्वाधर लिफ्ट Railway पुल कहाँ निर्माणाधीन है? तो ये है आपके मंडपम में। कहाँ पर है? मंडपम में। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत का पहला विदेशी पार्क कहाँ खोला गया है? तो ये कहाँ खोला गया है पहला विदेशी पार्क? ये खोला गया है आपके मुंबई में, विदेशी पार्क मुंबई में। तो नेक्स्ट शिफ्ट का पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ, चोरी हुई अन्नपूर्णा की मूर्ति को किस देश ने भारत को लौटाया है? तो कनाडा ने। और 10 लाख का बैंक नोट जारी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? अभी थोड़ी देर पहले भी ये क्वेश्चन आया था, तो वेनेजुएला बना है। दुग्ध मूल्य प्रोत्साहन योजना की घोषणा किस राज्य ने की है? तो ये की है उत्तराखंड ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ, डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस के नए variant B one point one point five two nine को क्या नाम दिया है? तो इसी को नाम दिया गया है ओमिक्रॉन। और doctor A P J Abdul Kalam वैज्ञानिक पुरस्कार दो, 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये अमित केसरवानी को सम्मानित किया गया है। किस राज्य सरकार ने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने हेतु लॉन्च पैड योजना की शुरुआत की? ठीक है, तो ये किसने की है? मध्य प्रदेश ने। और मध्य प्रदेश से आपको पता है यहाँ पर दो तीन योजनाएं और हैं, ठीक है, जन सुनवाई योजना हो गई आपकी, आपकी मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना हो गई, तो ये सारी योजनाएं आपको ध्यान रख लेनी है। मध्य प्रदेश में दो चार योजनाएं यहाँ पर आ चुकी हैं, तो वो सारी जो है एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित ग्रिड पहल की शुरुआत किस देश ने की है? तो ये की है भारत ने। और दुनिया की पहली पेपरलेस 100% जो सरकार है वो कौन सी बन गई है? तो दुबई की सरकार। अंतरिक्ष में शूटिंग की जाने वाली पहली फिल्म कौन सी बनी है? तो the challenge. और यहाँ पर अगला है क्वेश्चन हमारा वर्ल्ड टैलेंट, टैलेंट रैंकिंग 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है इसमें 56 नंबर का। नेक्स्ट शिफ्ट का पहला इलेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए कि 2020 के बाद के वैश्विक जैव विविधता ढांचे पर दो दिवसीय दक्षिण एशियाई परामर्श बैठक किस स्थान पर आयोजित की गई? तो ये की गई नई दिल्ली में। और शारदा मेनन का निधन हो गया, वो क्या थी? तो वो एक मनोचिकित्सक थी। और मूडीज ने वित्त वर्ष 2021-22 में भारत का जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत तक रहने का अनुमान लगाया है? तो ये लगाया है 9.3% तक। यूएसए को अर्जेंटीना से जोड़ने वाली दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल का नाम क्या रखा गया है? तो यहाँ पर इसका नाम है फर्मीना। और करुणानिधि अ लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? तो ए एस पनीरसेल्वन है। किस बैंक द्वारा मुंह बंद रखो अभियान चलाया गया है? तो H D F C bank के द्वारा मुंह बंद रखो, ठीक है। अगला है यहाँ पर देश के मेंटर कार्यक्रम के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो आपके सोनू सूद हैं। और टोक्यो पैरालंपिक 2020 में कांस्य पदक विजेता शरद कुमार का संबंध किस खेल से है? तो हाई जंप से है। पैरा कैनोइंग नौकायन में भाग लेने वाली टोक्यो पैरालंपिक में प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो प्राची यादव बनी है। और A K two zero three assault rifle खरीदने हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये भारत ने समझौता किया है रशिया के साथ। अब देखते हैं अगले सेट का पहला क्वेश्चन कि यूरो कप 2020 की विजेता टीम कौन सी है? तो इटली है। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल वर्तमान में कौन है? तो विश्वभूषण हरिचंदन है। युवा पीएम योजना किस मंत्रालय की योजना है? तो युवा पीएम योजना की है। पूरे विश्व में सर्वाधिक प्रवासी किस देश में जाते हैं? तो ये जाते हैं अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, केरल का पहला बुक विलेज किस गांव को घोषित किया गया है? तो ये किया गया है कोल्लम को। और लेमरू हाथी रिजर्व किस राज्य में स्थापित किया जाना प्रस्तावित है? तो ये छत्तीसगढ़ में, ये छत्तीसगढ़ लिखा हुआ है, इसे सही कर लीजिएगा, छत्तीसगढ़। और यहाँ पर मलेरकोटला किस राज्य का नवीनतम तेईसवां जिला बना है? तो ये बना है पंजाब का। नेक्स्ट है यहाँ पर तेंदुआ गणना रिपोर्ट 2018 के अनुसार बिहार में कितने तेंदुए हैं? तो यहाँ पर 98 हैं। भारत ने किस वर्ष तक उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने का लक्ष्य रखा है? तो 2023 तक। भारत का पहला विश्व कौशल केंद्र कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया है भुवनेश्वर के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि एशिया पावर इंडेक्स में कुल कितने देश शामिल हैं? तो यहाँ पर 26। चर्चा में रहा माउंट एसो ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो जापान में। बिहार के पैरा खिलाड़ी शरद कुमार का संबंध किस खेल से है? तो ऊंची कूद से, हाई जंप से। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो यह है मध्य प्रदेश। असमिया भाषा के लिए किस रचना को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 दिया गया है? तो बेंगसाता को। ऑपरेशन खुकरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वो है राजपाल पुनिया और दामिनी पुनिया, दोनों ने मिलकर ये बुक लिखी है। और अगला है यहाँ पर किसान सारथी ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो कृषि और विकास, सॉरी कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा। उन्नीसवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ होगा? तो ये होगा ब्राजील के अंदर। विजय हजारे ट्रॉफी 2021 किस टीम ने जीती है? तो ये जीती है हैदराबाद ने। हुरून फिलोथ्रोपिस्ट ऑफ सेंचुरी में शीर्ष स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो ये हुआ है यहाँ पर नुसीर वानजी टाटा को, ठीक है, नुसीर वानजी टाटा। नेक्स्ट सेट का पहला क्वेश्चन देखिए कि पहले केंद्रीय मंत्री कौन थे जिनका कि निधन हो गया? तो वो थे Digvijay Singh Jhala. Last children archive पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? तो ये Valeria Luiselli. Ease of living index 2020 में प्रथम स्थान पर कौन सा शहर है? तो यह है बेंगलुरु। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो यह है हिमाचल प्रदेश। और समोआ की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो फियामे नाओमी मताफा। द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता सरकार तलवार किस खेल से संबंधित है? तो यह है क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर सड़क और Railway ट्रैक दोनों पर चलने वाली ड्यूअल मोड व्हीकल शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो जापान बना है। और मोदी गैम्बिट डिकोडिंग मोदी 2.0 पुस्तक के लेखक कौन है? तो संजू वर्मा। 88 नंबर का नेशनल बिलियर्ड्स और स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये पंकज आडवाणी ने जीता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि कपड़े की थैलियों के उपयोग को प्रोत्साहित करने हेतु मीनदम मंजप्पा योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो ये शुरू की है तमिलनाडु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में कि इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो मोहम्मद बेन सुलेयम को। डीआरडीओ द्वारा स्थापित ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो ये रखी गई है लखनऊ में। और ग्यारहवीं हॉकी इंडिया जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये जीता है उत्तर प्रदेश ने। पेटा इंडिया ने पर्सन ऑफ द ईयर 2021 किसे नामित किया है? तो ये किया है आलिया भट्ट को। किस राजनीतिक दल के राजनेता महेंद्र किंग का निधन हो गया? तो जदयू। और अगला है यहाँ पर आईपीएल की फ्रेंचाइजी टीम लखनऊ का मुख्य कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो एंडी फ्लावर को। और नेक्स्ट है यहाँ पर किस राज्य सरकार ने चलो नामक मोबाइल ऐप और स्मार्ट कार्ड जो है, स्मार्ट जो कार्ड है वो लॉन्च किया है? तो महाराष्ट्र की। और global environment and climate action citizen award 2021 किसे दिया गया है? तो विरल देसाई को। किस भारतीय महिला को संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो दिव्या हेगड़े जी को। और बच्चों की सुरक्षा हेतु प्रोजेक्ट अभया किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है दिल्ली पुलिस ने।
अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेट के पहले क्वेश्चन पर कि केंद्र सरकार ने किसे संयुक्त राष्ट्र के निरस्त्रीकरण पर सम्मेलन जेनेवा में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? तो डॉक्टर अनुपम रे को। किस केंद्रीय मंत्री ने भारत के पहले स्वदेशी सर्वर रुद्र को लॉन्च किया है? तो राजीव चंद्रशेखर ने। एएफसी महिला एशियाई कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये भारत करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, कौन सा हाईकोर्ट भारत का पहला पेपरलेस हाईकोर्ट बन गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिएगा इसे भी। तो कौन सा बन गया है? केरल हाईकोर्ट। सिंधुताई सपकाल का निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध क्या थी? सामाजिक कार्यकर्ता थी। किस देश के ऑलराउंडर क्रिकेटर मोहम्मद हफीज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो पाकिस्तान के। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत का कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बन गया है? तो हिमाचल प्रदेश। भारत ने कहाँ पर समुद्री परीक्षण के लिए अरिहंत श्रेणी की तीसरी पनडुब्बी, तीसरी परमाणु पनडुब्बी एस फोर को लॉन्च किया है? तो विशाखापत्तनम में। जम्मू और कश्मीर बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बलदेव प्रकाश को नियुक्त किया गया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की स्मृति में एक संकल्प स्मारक राष्ट्र को कहाँ समर्पित किया गया है? तो यहाँ पर अंडमान और निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें ही कि किस देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदीक ने सैन्य तख्तापलट के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो ये सूडान के। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि किसने चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में कल्पना चावला केंद्र का उद्घाटन किया? तो ये किया राजनाथ सिंह जी ने। और थ्री ट्रिलियन डॉलर के मार्केट वैल्यू को पार करने वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो ये बन गई है एप्पल। तेल और प्राकृतिक गैस निगम ONGC, oil and natural gas corporation, ठीक है, कि पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक सीएमडी कौन बनी है? तो अलका मित्तल जी बनी है। नेक्स्ट है यहाँ पर, भारत सरकार ने आगरा मेट्रो रेल परियोजना के लिए निम्न में से किस बैंक के साथ कुल चार सौ पचास मिलियन यूरो के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक EIB। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद रोधी समिति सीटीसी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी गई है? तो भारत को। वाराणसी में काशी फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो ये पहला संस्करण आयोजित हुआ है। इसरो ने NAVLC संदेश सेवा के अनुसंधान एवं विकास के लिए किस फोन निर्माता कंपनी से समझौता किया है? तो ये किससे किया है? ओप्पो से। किससे? ओप्पो, ठीक है, आप में से भी कोई ना कोई ओप्पो का फोन जरूर यूज करता होगा। कौन सा राज्य Shyama Prasad Mukherjee rurban mission SPM RPM के कार्यान्वयन में पहले स्थान पर रहा? तो तेलंगाना। विश्व कोंकणी केंद्र के संस्थापक बस्ती वामन शनॉय का निधन हो गया, वह किस राज्य से थे? तो ये थे कर्नाटक से। नेक्स्ट सेट का पहला क्वेश्चन देखिए, the Indus entrepreneurs TIE द्वारा global entrepreneur of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह कुमार मंगलम बिड़ला को। नेक्स्ट यहाँ पर मिशन सागर के तहत भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज 500 टन खाद्य सहायता के साथ मोजाम्बिक पहुंचा? तो आईएनएस केसरी। भारतीय सेना ने क्वांटम कंप्यूटिंग प्रयोगशाला और कृत्रिम बुद्धिमत्ता केंद्र की स्थापना कहां पर की है? तो महू मध्य प्रदेश में की है।
नेक्स्ट है यहाँ पर दिग्गज टेलीविजन स्टार बेट्टी वाइट का निधन हो गया, वह किस देश से थी? तो अमेरिका से। बारबाडोस में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है, किसे किया गया है? तो एस बालचंद्रन को नियुक्त किया गया है। भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी का महान निदेशक जो है वो किसे नियुक्त किया गया है हाल ही में? तो वो वी एस पठानिया जी को। नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में के किस जिले में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी? तो मेरठ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, मैक्सिको में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पंकज शर्मा को। और 1 January 2022 को किस केंद्रीय मंत्री ने राष्ट्रव्यापी 100 दिवसीय पठन अभियान पढ़े भारत का शुभारंभ किया? तो धर्मेंद्र प्रधान जी ने। नेक्स्ट है यहाँ पर Railway बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वी के त्रिपाठी जी को जो है Railway बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त किया गया है। आपके Railway ग्रुप डी और एनटीपीसी सीबीटी टू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पंजाब नेशनल बैंक का नया एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ देखिए अतुल कुमार गोयल जी को जो है पीएनबी का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। यूको बैंक का नया एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है सोमा शंकर प्रसाद जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी में ब्रिक्स देशों के अलावा चौथे सदस्य के रूप में किस देश को शामिल किया गया है? तो मिस्र को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक का अतिरिक्त कार्यभार किसे प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है संजय अरोड़ा जी को। किस राज्य में जवाहरलाल नेहरू रोड का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी मार्ग कर दिया गया है? तो ये सिक्किम में। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है? तो झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर। बीसीसीआई ने रोहित शर्मा की जगह किस क्रिकेटर को south Africa one day series का कप्तान बनाया है? तो केएल राहुल को। चर्चित पुस्तक the Kashmir conundrum the quest for peace in a troubled land के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं Nirmal Chandra Vij. Rating agency ICRA ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने फीसदी रहने का अनुमान लगाया है? तो ये अनुमान जो लगाया गया है वो 9% का अनुमान लगाया गया है। इंटरनेशनल टेस्ट मैचों में 200 से अधिक विकेट लेने वाले ग्यारहवें भारतीय गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं मोहम्मद शमी। चलते हैं अपने अगले सेट के पहले क्वेश्चन पर कि नाटक सम्राट अशोक के लिए हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है दया प्रकाश सिन्हा जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस देश के प्रधानमंत्री ने ईंधन की कीमतों में वृद्धि के खिलाफ विरोध के चलते अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो कजाकिस्तान। आरबीआई ने किस पेमेंट्स बैंक को अनुसूचित बैंक के रूप में वर्गीकृत किया है? तो Airtel payments bank. Next question देखिएगा यहाँ पर कि किस केंद्रीय मंत्री ने 75 करोड़ सूर्य नमस्कार पहल की शुरुआत की? तो ये की है सर्बानंद सोनोवाल ने। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने किसे कार्यकारी निदेशक ईडी के रूप में नियुक्त किया है? तो ए और सी दोनों, यानी कि डॉक्टर दीपक कुमार और अजय कुमार चौधरी जी को। नेक्स्ट है यहाँ पर भारत का कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा खुले में शौच से मुक्त गांवों की सूची में देश में पहले स्थान पर है? तो तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, आईसीएमआर ने कोविड नाइन्टीन के ओमिक्रॉन वेरिएंट का पता लगाने वाली भारत की पहली किस आरटीपीसीआर किट को मंजूरी दी है? तो ये ओमिश्योर को। नेक्स्ट है यहाँ पर यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा US India business council USIBC का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अतुल केशव को, है ना। अगला है यहाँ पर किसने प्रौद्योगिकी के लिए राष्ट्रीय शैक्षणिक सहयोग N E A T three point O का शुभारंभ किया तो धर्मेंद्र प्रधान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि अमेरिकी नौसेना के किसी परमाणु वाहक पोत का नेतृत्व करने वाली पहली महिला जो है वो कौन बन गई है? तो एमी बॉर्न स्मिथ, ठीक है, एमी बॉर्न स्मिथ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि 25वें राष्ट्रीय युवा उत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा? तो इसका आयोजन जो है पुडुचेरी में होगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कोरोना वायरस वैक्सीन की चौथी खुराक देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो इसराइल बना है। और किस देश में कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट I H U का पता चला है? तो ये फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि हाल ही में बिहार के किस अभ्यारण्य को अंतर्राष्ट्रीय कन्वर्स कन्वेंशन सेंटर बनाने की घोषणा की गई है? तो ये की गई है वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य को। नेक्स्ट है यहाँ पर 22 भाषाओं में आम बोलचाल के वाक्य सिखाए, सिखाने वाला जो ऐप है जिसे शिक्षा मंत्री ने लॉन्च किया है तो उसका नाम क्या है? तो संगम ऐप है। अगला है यहाँ पर मोलनुपिरवीर टैबलेट किस रोग के निदान की दवा है? तो कोविड नाइन्टीन के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि भारत के किस पड़ोसी पड़ोसी देश के साथ अपने संसदीय मैत्री संघ को पुनर्जीवित कर रहा है? तो भारत किसके साथ कर रहा है? तो ये श्रीलंका के साथ कर रहा है। महाभोज उपन्यास किसकी रचना है? तो मन्नू भंडारी की है। क्षेत्रीय सुरक्षा शिखर सम्मेलन में की गई दिल्ली घोषणा संबंधित है अफगानिस्तान से। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि 2021 के लिए बिहार के किस व्यक्ति को पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है रामविलास पासवान जी को। अगले सेट का पहला क्वेश्चन देखते हैं कि दिसंबर 2021 तक की जानकारी जानकारी के अनुसार भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान हैं। निम्न में से किसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2021 से पुरस्कृत किया गया है? तो नीरज चोपड़ा जी को, जो कि गोल्ड मेडलिस्ट हैं, और किस खेल में इन्हें गोल्ड मेडलिस्ट मेडल मिला है वो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Making of a general a Himalayan echo के लेखक कौन है? तो यह है कौनसम हिमालय सिंह। निम्न में से किस सेलिब्रिटी को यूनिसेफ के बाल अधिकार अभियान के सेलिब्रिटी अधिवक्ता के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आयुष्मान खुराना जी को। गुलजार देहलवी जिसका निधन हो गया, जिनका कि निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? वो संगीतकार थे। विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपके 10 दिसंबर को। भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? तो ये राजमार्गों से संबंधित है। और कौन सा खिलाड़ी ग्लोबल ऑनलाइन बैटिंग सट्टेबाजी प्लेटफॉर्म एस बी ओ टॉप का ब्रांड एम्बेसडर है? तो डेवन ब्रावो। और थाई पुसम त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। और यहाँ पर जाइमैक्स 2021 भारत और किन के बीच का द्विपक्षीय युद्धाभ्यास है? तो ये जाइमैक्स जो है जापान और भारत के, देखो जा से ही पता लग रहा है जापान, ठीक है, जा से ही क्या पता लग रहा है, जापान और भारत, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है इसी सेट का कि जुलाई 2020 की स्थिति के अनुसार भारत के नागरिक के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निर्धारित हैं? तो यह यहाँ पर है ग्यारह। और कृषि उत्पादन, व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सुविधा विधेयक 2020 पेश करने वाले केंद्रीय कृषि मंत्री कौन थे? तो नरेंद्र सिंह तोमर जी थे। और किस भारतीय शहर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम पर रखा गया है? तो नागपुर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर I S F R report 2019 के अनुसार भारत का कुल वन क्षेत्रफल कितना है? तो देश का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का ये 21.67% है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात कितना है? तो नौ है। और यहाँ पर असम में काटी बिहू पर्व को किस पेड़ या पौधे के सामने दीप जलाकर मनाया जाता है? तो तुलसी पेड़ के। देखिए क्वेश्चन कितने ट्रिकी आते हैं, है ना, तो एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ही ट्रिकी आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला है यहाँ पर इंस्टाग्राम द्वारा संचालित आईजीटीवी का पूर्ण रूप क्या है? तो इंस्टाग्राम टेलीविज़न है। आप सभी लोग इंस्टाग्राम आपने कभी ना कभी चलाया होगा या फिर अभी भी आप चलाते होंगे, तो आपको पता होगा कि आईजीटीवी का फुल फॉर्म क्या होता है। निम्न में से किस भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी का उपनाम सिक्किमीज स्पाइनर है? ठीक है, ये किसका नाम है? तो ये है बाईचुंग भूटिया का। और बाईचुंग भूटिया किस खेल से संबंधित हैं? तो ये फुटबॉलर हैं। अगला है यहाँ, निम्न में से कौन सा राष्ट्र 2023 के हिंद महासागर द्वीप खेलों की मेजबानी करेगा? हिंद महासागर द्वीप खेलों की मेजबानी कौन करेगा? तो इसकी मेजबानी करेगा मेडागास्कर। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट नंबर क्वेश्चन है हमारा, तो इसमें क्या है कि बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया का आयोजन निम्न में से किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया गोवा में। तो इसी पर हमारा आज का जो सेशन है समाप्त होता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो हम आपके लिए लगातार लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।